Hello everyone, welcome to my channel. ये जो क्लिप आप देख रहे हो दिवाली के दिन इवनिंग की है और उस समय हमें बहुत काम था तो मैंने बहुत जल्दी में ये सब्ज़ी बनाई है। तो मैंने सोचा कि आप लोग साथ क्यों ना शेयर की जाए कि मैंने ये सब्ज़ी कैसे बनाई और बहुत अच्छी बनी थी ये सब्ज़ी। तो देखते हैं कि कैसे बनी थी। पहले मैंने ऑयल को गर्म किया, गर्म करने के बाद जीरा और एक लौंग, एक इलायची को कूट कर डाला और उसके बाद उसका फ्लेवर आने के बाद मैंने प्याज और शिमला मिर्च को रफली चॉप करके रखा था। तो पहले मैंने प्याज को ऐड किया और प्याज को ऐड किया, दो चार बार चलाया, उसके बाद मैंने शिमला मिर्च को भी ऐड कर दिया और शिमला मिर्च को भी दो चार बार चलाने के बाद मैंने उसमें मसाले मिलाने लगे। तो मसालों में कुछ ज़्यादा नहीं मैंने ऐड किया, उसमें नमक, हल्दी पाउडर और उसके बाद गरम मसाला पाउडर, फिर उसके बाद मैंने जीरा और गोल मिर्च का पाउडर बना रखा था तो उसको भी मैंने उसमें थोड़ा सा ऐड कर दिया। और सब्जी मसाला या रेगुलर मसाले जो भी आप खाते हो वो ऐड कर सकते हो। और लास्ट में मैंने थोड़ा सा कलर के लिए उसमें कश्मीरी लाल मिर्च को ऐड कर दिया और उसके बाद उसको दो चार बार चलाया। हल्का सा पता ही है कि प्याज और शिमला मिर्च बहुत ही जल्दी पक जाते हैं। और लास्ट में मैंने शेजवान चटनी ऐड कर दिया एक से डेढ़ चम्मच के आसपास और उसको भी अच्छी तरीके से मिला लिया। मैंने मिलाते मिलाते ही आधा तो पक ही चुका था उसमें प्याज और शिमला मिर्च। उसके बाद मैंने चॉप करके टमाटर रखा था, दो बड़े टमाटर मैंने कट करके उसमें डाल दिए और उसको भी उनके साथ में अच्छे से भून दिया। एक एक तरफ मैंने पनीर लिया और पनीर को कट करके उसमें हल्दी और नमक और उसके बाद उसमें थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया और लास्ट में पनीर में मैंने दही डाली थी, जो फ्रेश दही मैंने रूम टेम्परेचर पर रखी थी तो उसको भी ऐड कर दिया। और ऐड करने के बाद मैंने उसको अच्छी तरीके से मिला लिया और पाँच मिनट के लिए बस छोड़ दिया कि अच्छी तरीके से उसमें एब्जॉर्ब हो जाए, दही का भी फ्लेवर आ जाए। मसाला तो भुन चुका था, फिर मैंने जो पनीर रखा था उसको भी मैंने उसमें ऐड कर दिया और उसको अच्छे से चला लिया। दो तीन मिनट तक उसको बस फ्लेवर आने तक पका लिया। ऐसे तो पक ही चुका था वो। आप लोग इस सब्जी को एक बार ट्राई ज़रूर करना और इसका फीडबैक शेयर ज़रूर करना। ये बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनती है। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।